वेलकम टो स्मार्ट टेडिंग एकेड़मी मैं आपका दोस्त अयूश अगरवाल लास्ट वीडियो में आपको बताया भी था सुमवार वाली वीडियो में सुमवार को बड़ा उलट फिर ठीक है और मार्केट ने लगबग वैसा ही किया एक बड़ा उलट फिर आपको दिखा संभव आने वाले दिनों में दिखाए तो वीडियो को बिने स्केप करें पूरा देखना और चैनल पर नहीं हुए चैनल को सब्सक्राइब कर दो ताकि सभी अपडेट्स आपको तुरंत मिल सकें जो लोग बैक टेस्टेट सेट अप सीखना चाहते हमारी प्लेलिस जरूर देखें या फिर हमारी वेबसाइट भी विजट कर सकते हैं ज्यादा जान करें के लिए और सबसे पहले बात करें बैंक निफ्टी की बैंक निफ्टी में 700 पॉइंट के आसपास का फॉल दिखाया बजार और निफ्टी में भी लगबग 200 पॉइंट की मंदी आपने देखन को मिली सबसे पहले लेके चलता हूँ आपको हायर टाइम फ्रेम पर मुझे कुछ फाइंड आउट हुआ आपके साथ भी शेयर कर रहा हूँ कुछ भी हिडिन नहीं रख रहा है या पे ट्रेंड लेंड का सपोर्ट ले रहा है बजार टूटा तो बड़ा फॉल आ सकता है ए की शुल्डर बना दिया यह भी शुल्डर बना दिया तो बजार हैडें शुल्डर पैटन बना रहा है और ब्रेक आउट के कन्फर्मेशन की वेड़ है जस्ट और ये ले गया तो बजार में बड़ा फॉल आने वाले दिनों में हो सकता है फिर आपको देखने को मिले जो बजार को कहीं ना कहीं मोटा मोटी अगर आप मानके भी चलो तो 48-300 और यहां पे आया 47-300 तो मोटा मोटा आप एक 1200 पॉइंट 1000 से 1200 पॉइंट तो आराम से फॉल फिर आ सकती है बजार में बैंग निफ्टी में ठीक है बड़ एक ही दिन में नहीं आईगी समझने की बात यह वैसे आज 700 पॉइंट का फॉल दिग गया एक दो दिन में अराम से दिखा सकता है अगर कनफरमिशन मिल जाती अब कल को दुबारे अगर यह लो कार देता है ना आज का लो और यह फ्राइडे वाले लो कार देता है तो बजार का गिरना लगबग तै हो जाएगा एनलिस्ट के अकॉर्डिंग या फिर मेरी अकॉर्डिंग बड कोई भी हापे मेरी बाय और सेल की रिकमेंडेशन नहीं ह लहां आप समझचे ट्रेट करेंगी तब ही पैसा बनेगा अपना मैंघ आप स्वयेम करें इसलिए का जाता है सीख के समझचके ट्रेट करें तब ही पैसा बनेगा टिप्स के बढ़ोसे बिलकुल भी ना रहें ना मेरी ना किसी की यहाँ पे कोई मेरी बाय और सेल की रिकमेंडेशन नहीं है कॉल लाइटिंग कहां हो रखिए सबसे पहले हम उस पे निगाम देख लेते हैं कॉल लाइटिंग हो रखिए 47700 पे कॉल लाइटर्स बैटे हुए यानि के एक अच्छा उपर इंटर्स बिल्ड अपो रखा है 47700 पे जो मुझे लगता है तो एक रेसिस्टेंस की तरह वक करेगा मार्किट में ये लेवल सपोर्ट का है 47300 पे सपोर्ट है 47300 पे एक सपोर्ट फाइंड आट मुझे हुआ यानि के कही ना कहीं बजार ने जो लो लगाया उसके नीचे एक सपोर्ट है और थोड़ा सा मैं बफर भी लेके चलता हूँ कुछ पॉइंट का 47250 बजार ने क्लोजिंग दी 47450 रुपे के आसपास की क्लोजिंग बजार ने दी है तो मोटर वोड़ी मानके चलो बजार अगर एक बार को लो कार्ट दिया ना तो डेर से 200 पॉइंट तो गिर सकता है बजार ठीक है एक support भी है तो इसके आसपास से support ले सकता है बजार ठीक है ले गया तो बल्ले बल्ले otherwise बजार में हो सकता है फिर नया fall नए low आपको देखने को मिले इस अफ़ते ठीक है तो 47,370,47,250 एहम level लो कारता है तो पुर्था इडेंटरी एक बार बनाई जा सकती है price section अगर आपको मि बिल जाता है बियर इस पर सक्षिन 47,47,250 एहम support बजार का और यह तूटा तो बड़ा खत्रा हर बार लिखता हूं खत्रा है इसके नीचे है बड़ा खत्रा क्योंकि आप देखो यह वाली जो line लगा रखे नहां हायर टाइम फ्रेम वाली यह भी टूड़ दाएगी और जो म 46,250 के रखर नीचे सस्टेन कर गया तो बजार में आने वाले दिनों में बड़ा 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 खत्रा आपको देखने को मिल सकता है नीचे की तरफ कहां support है 46,950 एक level find out हुआ 46,950 फिलाल के लिए और यह तूटा तो बजार हो सकता है फिर 46,500, 46,000 की तरफ भी बड़तवा आपको दिखाई दे ठीक है तो कुछ ये levels मुझे find out हुआ अब बात करें तेजी के levels की बजार अगर gap down opening होगी या 47,300 के आसपास या 47,300 के तो भी एक बार को break कर सकता है 47,300, 47,250 तक जा सकता है 47,250 के नीचे मन दी फ्लैट opening होती है तो कहां तक जाएगा 47,700 से द पे तो आप call side entry करें बट थोड़ा सा सेफ नहीं रहेगा बजार थोड़ा weakness ज्यादा है ठीक है एक momentum मिलना तो प्ले कर सकते है 47,700, 47,750 की तरफ तेजी का है बजार में बजार में आप देखो ये जो एक fall आया फिर इसने एक base बनाया base बनाने के बाद गिरा है तो एक supply zone यहा है सकता है 47,800 रुपए के ऊपर ऊपर की तरफ 47,900, 47,948,080 रुपीज के resistance दिखाई देते हैं तो ये bank nifty में picture अभी वियरिश यूटन मारके घुमे बजार तो ज्यादा ठीक है एक आपको point capture करने का मौका मिल जाएगा इस range में अगर वियरिश पैस सक्शन मिलता है तो put side entry आप plan कर सकते हो नीचे की तरफ levels आपको मैंने बताई दिये क्या levels देखने को मिल सकते हैं अब बात करें nifty की बड़ उससे पहले चैनल पर नहीं होए चैनल को आप subscribe कर दीजिए and press the bell icon ताकि सभी updates आपको तुरंत मिल सके निफ्टी में भी देखो reversal kind of pattern हमें देखने को मिल र ठीक है ये टॉप लगा ये टॉप लगा तो डबल टॉप ही बन गया बजार में higher time frame पर वनार के चार्ट पर जाके देखो के तो वनार के चार्ट पर कुछ इस टाइप का pattern lower lows formation ये low था नया low बजार ने आज बना दिया तो बजार down trend में आ चुका डेली चार्ट पर मैंने last week भी आपको बताया था क्या हो रहा है ये देखो आज क्या करा इसने डोजी डोजी बीरिश केंडिल फिर दुबार इसने क्या बनाया डोजी बीरिश केंडिल बीरिश इंगल्फिंग भी बना दी विच इस बीरिश साइन आने वले दिनों के लिए daily charts पर बना वाय ठीक है पूट राइटिंग हो रखी है ये सपोर्ट है बजार का इसके नीचे देखो एक demand जो नियाबी बैठा वाय बजार में उपर गया ये पॉजलिया बजार में और फिर उपर गया तो कहीं ना कहीं बजार में एक सपोर्ट ये निकल के आता है मैं draw भी करके दिखायाता हूँ 21-400 रुपे का 21-400 रुपे के आसपास का 21-400 रुपे के पूट राइटर स्वेटे में इस सपोर्ट है तो 21-400 से 21-450 का एक जोन में मान सकता हूँ सपोर्ट की तरह वक्त कर सकता है कल के लिए कल ये परसू के लिए ठीक है तो एक बार को बजार अगर ये low break करता है तो दो बा रहा है आप पूपसाइड एंट्री प्लैन कर सकते हैं अगर बियरिश पैस सक्षेन आपको मिल जाता है नीचे की तरफ लेवल मिल जाएगा 21-400 बड़ा खत्रा का बड़ा खत्रा 21-400 के नीचे 21-400 के नीचे बड़ा खत्रा बजार में हो सकता है जो बजार को काफी नीचे लेके आ सकता है ठीक है कितना नीचे लेके आएगा हाया टाइम फ्रेम पे एक बार चलके देख लेते हैं यह इसी को मैं थोड़ा जूम कर देता हूं और करने के बाद मुझे क्या पता चला है एक सपोर्ट बजार का ये है 21-250 और उसके बाद 20-985 रुपे के सपोर्ट नज लेवल दिखाई देते हैं तो वीकनेस लगातार बजार में हावी होती हुई दिरे दिरे ये कंफर्म है बजार में सैलिंग की गई आज डियाईस के दौरा डियाईस लगातार आप देखें चार से पांट सेशन्स में बिक वाली करते आ रहे हैं और हो सकता है मुझे ऐसा द संबावना बन सकती है क्योंकि ये कॉल्लाइटिंग यहां पर रखी है उपर की दिराफ लेवल एकके सास सो एकके सास सो पचास रुपे का लेवल दुबारा दिखा सकता है तो 21-600 के उपर बजार क्या करना चाहिए सस्टेन करना चाहिए तभी एक ट्रेड तेजी की बजार में संबावनाएं बन सकती है अधर्वाइस फिलाल में फिलाल बजार में वीक्नेस एक सपोर्ड है वहीं सपोर्ड के आसपस क्लोजिंग दी बजार ने आप पांच मट के चार्ट पर अगर आप बुलिश प्रैस सेक्शन मिलना है तब एक ट्रेड बनाया जा सकता है तेजी के तरब भी बनाना है ट्रेंड तो पांच मट के चार्ट मैंने यहाँ पर लगाया है इस लाइन के ओपर यह जो ब्रेकडाउन हुआ ना इसके ओपर अगर सस्टेन करेगा तो एक बार को 21630 का लेवल आपको दिखा सकता है ठीक है अधर्वाइस हो सकता है बजार गूंता रहे यहीं गूंके फिर दुबारे नीचे आ जाए तो पॉसिबिलिटी जितनी बनती है वो आपके साथ डिसकस की जाती है बट फिर भी समझ के ट्रेट करें क्योंकि बैक टेस्ट सेट अप आपको पैसा देते हैं यहाँ पे और इसलिए अपना बैक टेस्ट सेट अप बना होगी बड़ा पैसा बनाया होगा वहाँ पे तो वह सेट अपस आप हमसे भी ले सकते हैं या फिर आप एक सेट अप हमारी प्लेयर लिस्ट में अलड़ी मैंशन है महां जाकर आप देख सकते हैं थैंक्यू सो मच फॉर वाचिंग दिस वीडियो